इडियम आफ दे डे में आज हम पढ़ेंगे एक शानदार इडियम रेस्ट औन वान्स ओर्स ये इस कड़ी का सेशन नमबर 25 है आईए आज के सेशन को शुरू कर देते हैं रेस्ट औन वान्स ओर्स ओर्स आप जानते किसको बोलते हैं हिंदी में एक शब्द मैं लेख रहा हूँ चप्पू चप्पू वही चीज़े जिससे नाओ चलाई जाती है उसे एक दिशा दी जाती है साथी साथ रफ्तार भी दी जाती है रेस्ट औन वान्स ओर्स का मुटा मुटा मीनिंग है तो रिलाक्स पूर वाइल आफ्टर एक्जर्शन एक्जर्शन का मतलब है कि आपने फिजिकल लेबर किया है आपने पसीना बहाया है दम खम खर्च किया है और फिर आप आराम करेंगे खास तोर पे लंबे समय के लिए नहीं कुछ देर के लिए ही आईए बताता हूँ मैं आपको ये देखे इमिज इसमें इस तरफ तीन ये ओर्स बने हुएं ये ओर्स ही तो है यहीं पे नाविक पकड़ता है इधर मारता है पानी में ये देखिए वेक्तिया ऐसा कर भी रहा है इस तरफ, प्राया क्या होता है कि जब आप साइकल चला रहे होते हैं और एक समय तक जब आपने पैडल उस पे मारा और रफ़तार मिल गई, तो हम क्या करते हैं कि पैडल से पैर को हटा लेते हैं, क्यों? क्योंकि हमको मालूम है कि ह हमें रफ़तार मिल गई है, हमें जितना चाहिए था उतना हमने गेन कर लिया, अब हम थोड़ा सा आराम कर लेंगे, फिर जैसे रफ़तार कम होती हम फिर से जो है पैडल मालना शुरू कर देते हैं, ऐसा ही लोग नाव चलाते समय भी करते हैं, जब उन्हें जितनी रफ़त पैर भी रख लेते हैं या उस पर बैठ चाते हैं, इसको कहते हैं कि आप आराम कर रहे हैं, क्योंकि आपको जितना रफ़तार चाहिए थी, जो दिशा चाहिए थे, वो मिल गई, जो आपको गेन करना चाहिए था, वो आपने गेन कर लिया है, तो अब आप आराम कर रहे हैं प्राया तो ये आराम short term का ही होता थोड़ी देर के लिए ही क्योंकि थोड़ी देर बात फिर से रफतार आपको चाहिए होगी लेकिन कई बार इस idiom का meaning negative भी हो जाता है तब इसका meaning हो जाता है कि आप complacent हो गए हैं कई बार ऐसा होता है कि व्यक्ती देर तक ही बैठा रहेगा अच्छा ये बताइए अगर देर तक आप एडल नहीं मारेंगे तो cycle दीरे-दीरे करके रुख जाएगी और कई बार तो गिर भी सकती है ऐसे ही नाव भी दीरे-दीरे करके रुख जाएगी कभी-कभी तो पलट भी सकती है तो rest on once ors का ये भी मतलब है कि आप ज़्यादा आराम करने लगे हैं to be complacent हो जाएगा आप मुख्ध हो जाएगे क्योंकि आपको लगा है कि जितना आपको अचीव करना था उतना आपने अचीव कर ही लिया है तो rest on once ors का एक meaning तो हुआ कि आपको इस देर के लिए आराम करेंगे क्योंकि जितनी रफ्तार आपको चाहिए थी जितना आप कर सकते थे या करना चाहा रहते एक बार में उतना आपने कर लिया और कई बार ये आराम लंबा हो सकता है आप जादा ही संतोस्ट हो जाएं तो ये भी हो सकता तब negative हो जाएगा जैसे कि बहुत सारे armed forces में job करने वाले लोग जब 40 से 45 साल के आसपास retire हो जाते हैं तो वो इतने healthy होते हैं इतने fit होते हैं कि वो life की second innings भी खेल सकते हैं तमाम लोग ऐसा करते भी है फिर से कोई job करते हैं चाहे वो clerical job हो चाहे गार्ड वाली job हो चाहे एक service man के कोटे से सरकारी नौकरी लेने वाली बात हो लेकिन कुछ लोग ऐसे भी हैं जो सोचते हैं कि बहुत कमा लिया अब जो pension आएगे उससे घर चलाएंगे ये नकारात्मक है कहते हैं कि तब तक चलते रहना चाहिए जब तक तन में सांस है समझ रहे हैं तो ये गलत बरताव भी है तब एक प्रकार से आप आलसी है आपकी भीतर एक आलस से है जरूर से ज़्यादा आपको आपकी सफलता ने मंत्रमोग धिकर दिया है जो की पूरी तरीके से गलत है यही वो समय है जब आपका पतन शुरू हो जाता है आपका decline स्टा हो जाता है after designing the handouts for the campaign I'm taking part in मैं जिस campaign में हिस्सा ले रहा हूं उसके मैंने handouts design कर दिये हैं I decided to rest on my ores before moving on मैंने सोचा कुछ दिर आराम कर लेते फिर आगे का काम करेंगे after winning the very prestigious trophy बतलब बहुत ही अच्छी trophy जिसकी बड़ी respect हो समान जनक trophy को जीतने के बाद the player rested rest को यहां वर बना दिया गया second form लगा दी गयी on his ores for six months इन दोनों में मैंने कुछ नकारात्मक नहीं लिखा है सिर्फ इतना ही लिखा है कि आप आराम कर रहें कुछ देर के लिए जो negative aspect है इसका वो मैंने आपको औरली ही बता दिया है मुझे उमीद है समझ में आपको जरूर आया होगा कैसा लगा मुझे comment के माध्यम से बताईएगा एक student ने message किया है कि batten down the hatches को पढ़ाया जा है तो अगले session में मुसी को बढ़ाएंगे अभी के लिए इतना ही thank you so much